Very good morning dear student. Student as you all know हमारा न्यू चैप्टर स्टार्ट हो चुका है सेट्स और हम लोगों ने इसकी फ़र्स्ट वीडियो में सेट की डेफिनेशन, उसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, इसकी नोटेशन क्या होती है, इन सब के बारे में डिस्कस कर लिया है। और आज हम कुछ प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। हमारी फ़र्स्ट प्रॉब्लम है state whether the given collection are set or not, give reason. आपको यहाँ पे बताना है कि जो भी कलेक्शन गिवन है वो सेट है या नहीं है, और अगर है या नहीं है तो क्यों, रीज़न भी देना है। ठीक है, फर्स्ट है हमारा collection of all intelligent student of class six. Class six के सारे इंटेलिजेंट स्टूडेंट का कलेक्शन सेट होगा या नहीं होगा? ये सेट नहीं होगा। ये सेट क्यों नहीं होगा? क्योंकि जो इंटेलिजेंट वर्ड है ये वेल डिफाइंड नहीं है। ये वेल डिफाइंड क्या होता है? वेल डिफाइंड का मतलब होता है अगर हम लोगों ने कोई डेफिनेशन दी है और उसके अकॉर्डिंग कोई सेट बन रहा है तो वो हर किसी के अकॉर्डिंग सेम होना चाहिए, डिफरेंट नहीं होना चाहिए। जैसे इंटेलिजेंट वर्ड की बात कर लें तो कोई टीचर कम बच्चे को भी इंटेलिजेंट मान सकता है और कोई टीचर बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट बच्चे को भी इंटेलिजेंट नहीं मान सकता है। ये डिपेंड करता है एक पर्टिकुलर पर्सन पर कि वो किस क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग इंटेलिजेंस को मेजर कर रहा है। तो ये होता है हमारा वेल डिफाइंड। अगर हम बात कर लें सेवन डेज़ के कलेक्शन की बात, किसी भी वीक के सेवन डेज़ की कलेक्शन की बात करें तो हर कोई मंडे से लेकर लास्ट संडे तक ही लिखेगा, उसके पास और कोई ऑप्शन नहीं है लिखने के लिए। क्लियर हो रहा है? तो ये वेल डिफाइंड हो गया कि सभी के अकॉर्डिंग क्या हो रहा है, सेम हो रहा है कि वो सेवन डेज़ ही होंगे। नेक्स्ट देखिए collection of all difficult question. Next problem में क्या है, यहाँ पे डिफ़िकल्ट क्वेश्चन का कलेक्शन करना है जो कि आपके मैथ्स की बुक में गिवन है। तो मैथ्स के बुक में जो डिफ़िकल्ट क्वेश्चन है वो हर बच्चे के अकॉर्डिंग अलग-अलग हो सकती है, क्योंकि हर बच्चे का मेंटल लेवल डिफरेंट होता है। किसी बच्चे को ईजी चीज़ भी टफ लगती है और किसी बच्चे को टफ चीज़ भी नॉर्मल लगती है, वो कर लेता है। तो यहाँ पर जो ये डिफ़िकल्ट वर्ड है ये भी हमारा वेल डिफाइंड नहीं है, तो इसीलिए ये भी क्या होगा, हमारा सेट नहीं होगा। This is not a set since problem may be difficult for one and and easy for the other, so the word difficult is not well defined. यहाँ पे जो डिफ़िकल्ट वर्ड है वो क्या है, वेल डिफाइंड नहीं है, क्योंकि हर किसी के अकॉर्डिंग टफ, कोई भी क्वेश्चन टफ है या इजी है ये पर्टिकुलर स्टूडेंट पर डिपेंड कर रहा है, तो ये वेल डिफाइंड नहीं हुआ। क्लियर हुआ? नेक्स्ट देखिए यहाँ पे C, collection of integer lying between five and ten. Five और टेन के बीच के आपको इंटीजर्स बताने हैं, फाइव से लेकर टेन के बीच में।
कहाँ से बताने हैं? फाइव से लेकर टेन के बीच में कितने आते हैं। फाइव और टेन को भी इंक्लूड नहीं करना है, इनके बीच में जितने इंटीजर आ रहे हैं उन्हें बताना है। तो फाइव के बाद सिक्स होगा, सेवन हो जाएगा, एट हो जाएगा, नाइन। तो यही हमारे बेसिक चार नंबर आ रहे हैं ना इससे फाइव से लेकर टेन के बीच में। तो हमारा कलेक्शन क्या बन जाएगा? Six, seven, eight and nine. अब ये बिल्कुल फिक्स है ना, अगर कोई भी सॉल्व करेगा तो उसे यही चार नंबर मिलेंगे। ऐसा तो नहीं है कि फाइव से लेकर टेन के बीच में कोई और नंबर आ जाएंगे, सबको बस यही चार नंबर मिलेंगे हमेशा। कौन कौन से? सिक्स, सेवन, एट, नाइन। तो तो ये हमारा क्या हो जाएगा? एक सेट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे ये वेल डिफाइंड है। यहाँ पे अगर कोई भी इसे सॉल्व कर रहा है तो उसे यही पर्टिकुलर सेम नंबर मिल रहे हैं। तो ये हर किसी के अकॉर्डिंग सॉल्व करने पर अलग अलग नहीं आ रहे हैं। तो ये हमारे क्या हो गया? वेल डिफाइंड। दूसरी चीज़ें डिस्टिंक्ट भी हैं, एक दूसरे से अलग हैं, तो इसीलिए क्या हो जाएंगे? ये सेट हो जाएंगे। नेक्स्ट देखिए,
नेक्स्ट है हमारा collection of first five prime number. Prime number, first five prime numbers लेने हैं, तो हमारा प्राइम नंबर स्टार्ट होता है कहाँ से? टू से। और हो सकता है बहुत सारे बच्चों को ये ना पता हो कि प्राइम नंबर्स क्या होते हैं। तो प्राइम नंबर वो होते हैं जिनके सिर्फ दो फैक्टर होते हैं, एक तो वो खुद होता है, दूसरा वन। या दूसरी डेफिनेशन इसकी इस तरह से बोल सकते हैं कि प्राइम नंबर वो नंबर होते हैं जो सेल्फ से डिवाइड होते हैं और वन से डिवाइड होते हैं। तो हमारा प्राइम नंबर स्टार्ट होता है कहाँ से? टू से। तो कितने हो जाएंगे? फाइव लेने हैं स्टार्ट के, फर्स्ट फाइव प्राइम नंबर्स लेने हैं, तो हो जाएगा two, three, five, seven, eleven. ठीक है, ये हमारे क्या हो जाएंगे? फर्स्ट फाइव प्राइम नंबर, और ये सभी के लिए सेम होंगे। तो इसी तरह से ये हमारा क्या हो जाएगा? सेट, क्योंकि यहाँ पे जो डेफिनेशन दी है वो क्या है? वेल डिफाइंड। क्लियर हुआ?